अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के उपागमों में आज हमारा टॉपिक है उदारवादी उपागम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के जितने सिद्धांत और उपागम हमने आपको वीडियो नोट के माध्यम से इस चैनल पर दिए हैं, आपने नहीं देखे हैं तो उन सभी का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप उन पर क्लिक करके देख सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के उदारवादी उपागम को आइए अब हम समझ लेते हैं। देखिए, उदारवादी उपागम के अंतर्गत हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में समझने के लिए इन्हें मुख्य तौर पर कितने भागों में बांट सकते हैं? तीन भागों में बांट लेते हैं या फिर तीन भागों में बांटकर हम इन्हें देख सकते हैं। अलग-अलग विद्वानों ने अपने अलग-अलग विचारों के हिसाब से इस सिद्धांत के अंदर अपनी बात कही है। तो पहला इसमें भाग है दोस्तों गणतंत्रात्मक उदारवादी सिद्धांत, हम इसे कह सकते हैं। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का गणतंत्रात्मक उदारवाद सिद्धांत। इसके अंतर्गत क्या है, इस उपागम में या इस विचारधारा को दो विद्वानों माइकल डॉल और कांट के द्वारा प्रस्तुत किया गया, या माइकल डॉल या कांट के द्वारा ये विचारधारा या उपागम दी गई। ठीक है दोस्तों, माइकल डॉल कहते हैं कि विश्व के लोकतांत्रिक राज्य अपने संघर्षों का समाधान शांतिपूर्ण तरीकों से खोज लेते हैं, और माइकल डॉल इसे लोकतांत्रिक शांति का सिद्धांत की संज्ञा देते हैं। तो माइकल डॉल पहली बात तो इसे जिस सिद्धांत की संज्ञा देते हैं उसका नाम है लोकतांत्रिक शांति का सिद्धांत, ये उन्होंने अपनी भाषा में दिया। दूसरी बात, इनमें मुख्य बात ये कह रहे हैं कि लोकतांत्रिक राज्य अपने संघर्षों का समाधान कैसे कर लेते हैं, शांतिपूर्ण तरीके से कर लेते हैं। ये माइकल डोल का यहाँ पर क्या है, उपागम है, इनका ये सिद्धांत के अंतर्गत विचार है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए दोस्तों, इसी में कांट ने भी इनमें दिया योगदान। तो कांट कहते हैं कि राज्यों के मध्य युद्ध होता ही नहीं है। एक तरफ माइकल डोल कह रहे थे कि संघर्षों का समाधान शांतिपूर्ण तरीके से हो जाता है, उसके बिल्कुल विपरीत बात ये कह रहे हैं कांट। है तो उदारवादी दोनों की बातें, लेकिन बातों में थोड़ा सा फर्क है। कांट कह रहे हैं कि राज्यों के मध्य युद्ध होता ही नहीं है, युद्ध नाम की चीज़ होती ही नहीं है। तो कांट इसे चिरस्थायी शांति की संज्ञा देते हैं, मतलब हमेशा बनी रहने वाली शांति। ठीक है, संघर्षों पर विराम देके शांति की स्थापना नहीं, हमेशा ही शांति कायम है, क्योंकि राज्यों के मध्य युद्ध होता ही नहीं है। ये उदारवादी सिद्धांत के अंतर्गत कांट कहते हैं, और आपने माइकल डॉल को भी यहाँ पे पढ़ लिया। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखिए, दूसरा प्रकार है इसमें समाजशास्त्रीय उदारवाद। समाजशास्त्रीय उदारवाद के पक्ष में समर्थक कौन-कौन है, विशेषतः विद्वान, उनका नाम जान लीजिए। जेम्स रोजेनो, कार्ल ड्यूस और जॉन बर्टन का नाम सबसे ऊपर आता है। यदि उदारवादी सिद्धांत के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में समाजशास्त्रीय उदारवाद की बात की जाती है तो यहाँ पर जेम, जेम्स रोजेनो, कार्ल ड्यूस और जॉन बर्टन का नाम विशेषतः लिया जाता है। ये सभी क्या कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में बहुलवाद पर जोर देते हैं और वैश्वीकरण का ये समर्थन करते हैं। ये कहते हैं कि वैश्वीकरण आवश्यक है। ठीक है, बहुलवादी विचारधारा पर ये क्या देते हैं, जोर देते हैं और समाजशास्त्रीय उदारवाद के अंतर्गत ये अपनी बात कहते हैं। तो इनकी दो बातें हैं इन तीनों विद्वानों की। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कैसी व्यवस्था होनी चाहिए, बहुलवादी व्यवस्था होनी चाहिए, बहुलवाद पर जोर देते हैं और वैश्वीकरण का ये समर्थन करते हैं, ग्लोबलाइजेशन को ये सपोर्ट करते हैं। ठीक है, ये उदारवादी दृष्टिकोण के अंतर्गत। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अन्योन्याश्रित उदारवाद। ठीक है, मतलब दूसरों पर आश्रित। जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है कि सिद्धांत के अंतर्गत विभिन्न तत्व एक दूसरे पर निर्भर है, आश्रित हैं। ठीक है, अन्योन्याश्रित मतलब अन्य के ऊपर आश्रित, एक दूसरे के साथ वो निर्भर हैं, आश्रित हैं। इसके, इस सिद्धांत के समर्थक हैं। इसमें तीन अलग-अलग बातों पर अपनी सहमति देते हैं जो समर्थक हैं, वो तीन विचारधाराओं के रूप में हम उन्हें पढ़ सकते हैं। ठीक है, पहली बात तो ये अन्योन्याश्रित उदारवाद के अंतर्गत है। इसमें सभी तत्व एक दूसरे पर निर्भर हैं। इसके तीन अलग-अलग छोटी-छोटी विचारधाराएं हैं जिनमें अन्योन्याश्रित उदारवाद से संबंधित जो भी, अ, अ, विचारक हैं, जो भी समर्थक हैं, वो अपने विचार रखते हैं। जिसमें पहला है दोस्तों डेविड मिट्रिनी का प्रकार्यवादी सिद्धांत। तो प्रकार्यवादी सिद्धांत उदारवादी सिद्धांत के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में किसने दिया, डेविड मिट्रिनी ने। डेविड मिट्रिनी कहते हैं दोस्तों, इसमें कहा गया कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राज्यों को अपने साझा हितों पर बल देना चाहिए। इन्होंने सबसे बड़ी बात यही कही है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राज्यों को अपने साझा हितों पे बल देना चाहिए। अब साझा हितों के लिए उन्हें क्या करना पड़ेगा, साझा संगठनों की स्थापना करनी पड़ेगी। ठीक है, साझा संगठनों की स्थापना करनी पड़ेगी। ये इनका मत है डेविड मिट्रिनी का प्रकार्यवादी सिद्धांत के अंतर्गत कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राज्यों को अपने साझा हितों पर बल देना चाहिए। ठीक है, जिसमें सभी का क्या हो, हित हो, हितों में साझेदारी हो।
नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अर्नेस्ट हास का नव प्रकार्यवाद सिद्धांत के अंतर्गत क्या कहते हैं। इसमें अर्नेस्ट हास ने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रादेशिक एकीकरण व्यवस्था पर जोर दिया है। तो इन पॉइंट्स को आपको क्लिक करना है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रादेशिक एकीकरण पर जोर किसने दिया, तो अर्नेस्ट हास ने दिया। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रादेशिक एकीकरण पर जोर किस सिद्धांत के अंतर्गत आया? उदारवाद में नव प्रकार्यवाद सिद्धांत के अंतर्गत। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के नव प्रकार्यवादी सिद्धांत के अंतर्गत अर्नेस्ट हास ने इसके ऊपर जोर दिया कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में प्रादेशिक एकीकरण आवश्यक है, इस पर उन्होंने जोर दिया। ठीक है दोस्तों, ये की पॉइंट्स हैं यहाँ पर। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर रॉबर्ट कोहेन व जोसेफ नाई का जटिल अन्योन्याश्रित सिद्धांत। इनका मानना है कि वर्तमान विश्व में राज्यों के मध्य सैन्य शक्ति का महत्व तो घट रहा है और वार्तालाप का महत्व बढ़ रहा है। मतलब जोसेफ कोहेन और जोसेफ रॉबर्ट कोहेन और जोसेफ नाई ये मानते हैं कि वर्तमान में जो उदारवादी व्यवस्था है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में, इसके अंतर्गत आप ये देख पा रहे होंगे, महसूस करेंगे कि राज्यों के बीच में सैन्य शक्ति का महत्व घट रहा है। सीमा पे सेनाएं रहने की बजाय उनके बीच में बातचीत, वार्तालाप की जो महत्व है वो क्या है, बढ़ गया है। ये कौन कह रहा है? रॉबर्ट कोहेन व जोसेफ नाई। इनका ये मत है कि वर्तमान में, वर्तमान स्थिति में हम देखें तो राज्यों के बीच में सैन्य शक्ति का प्रभाव तो क्या हो रहा है, कम हो रहा है, और उनके बीच में जो कहते हैं कि वार्तालाप जो होनी चाहिए जिससे कि किसी भी प्रकार के किसी भी प्रकार के विवाद का हल किया जा सकता है, अब वार्तालाप वाली स्थिति बन गई है और सैन्य शक्ति को यहाँ पर थोड़ा कम पाया गया है। ठीक है, तो राजनीति के क्षेत्र में हमने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के क्षेत्र में उदारवादी सिद्धांत के अंतर्गत ये कुछ छोटे से की पॉइंट थे जो हमने इस छोटे से वीडियो नोट के माध्यम से आपके सामने रख दिए। कल दोस्तों यदि आप वीडियो नोट में अभी तक बने हुए हो तो मैं ये चाहता हूँ कल मैं आपको I R के कुछ क्वेश्चंस दूं इसी टाइम के ऊपर, ताकि आपको किसी भी परीक्षा में वो बेनिफिट दे सकें। तो अगर आप चाहें तो मैं कल जो संडे है, कल संडे के दिन मैं आपको कुछ संख्या में इसी टाइम पर वीडियो नोट के फॉर्मेट के माध्यम से आपको कुछ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के क्वेश्चन दे दूंगा, जिसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगी किसी भी परीक्षा में। यदि आप चाहते हैं क्वेश्चंस को, आप अब तक बने हुए हैं वीडियो नोट में, तो आप वीडियो पे येस करके ज़रूर लिखिएगा, अदरवाइज़ मैं नया टॉपिक तो सामने लेकर आने ही वाला हूँ। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो नोट में।